मुंबई से करीब 50 किलो मीटर दूर ठाने जिले के बदलापुर में बवाल हो गया दरसल दो नाबालिक छात्राओं के यौन शोशन का मामला सामने आया है जानकारी होने पर इन छात्राओं के परिजनों समेथ अन्य सैकडों लोगों ने स्कूल का गेट बंद कर हंगामा किया इसके बाद परिजन रेलवे स्टेशन पहुँच गए जहां पहले तो रेल की पट्री पर बैठ कर प्रदर्शन किया फिर जम कर तोड फोड करते हुए पत्राव किया इसके चलते तीन घंटे तक इस रूट पर लोकल ट्रेनों का आवागमन बाधित हुआ हालांकि पुलीस ने हंगामा कर रहे परिजनों से शांत रहने की अपील की है उधर उकमुक्य मंतरी देवेंद्र फड़नवीस ने जाच के आदेश दिये हैं इसके बाद वरिष्ट IPS आर्ती सिंग के नेतरित्व में मामले की जाच के लिए SIT का गठन किया गया है इसी के साथ पुलीस कमिश्नर ने भी ठाने को तुरन्त एक प्रस्टाव बनाकर मामले को फांस ट्रैक कोट में चलाने के लिए सब्मेट करने के निरुदेश दिये हैं मामला ठाने जिले के बदलापुर्स धित एक स्कूल का है पुलीस के मुताबिक मामला सामने आने के बाद ही आरोपी को गिरफतार कर लिया गया था लेकिन परिजनों का कहना है कि इस संबंध में स्कूल प्रबंधन को आगे आकर माफी मांगनी जाहे दरसल बच्चियों के साथ छेर छाड करने वाला स्कूल का स्वीपर पुलीस के हत्थे चर गया है यह घटना 14 अगस्त की है उसके बाद स्कूल को 5 दिनों के लिए कर दिया गया था पीरित बच्ची के परिवार का आरोप है स्कूल ने FIR दर्ज कराने में मदद नहीं की थी जिसकी वज़े से FIR दर्ज होने में समय लगा अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें